जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Exam India पर। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी एकदम स्वस्थ होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी बहुत बेहतरीन चल रही होगी। तो हम हिंदी साहित्य का एक पार्ट अपना जो रिवीजन वाला था वो कर चुके थे और आज हम दूसरा पार्ट करने जा रहे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ वो क्लास आपको अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन से आपका रिवीजन हुआ होगा, आपको एक कॉन्फिडेंस अंदर से आया होगा कि हाँ हिंदी साहित्य अब हम कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसे नहीं छोड़ेंगे। ऐसे ही फिर से आज हम पचास क्वेश्चन अपने लेके आए हैं, ऐसे ही तीन चार क्लासों में हम अपने हिंदी साहित्य को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो हिंदी साहित्य से डरना नहीं है। बाकी अगर क्लास आपको अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। वो हम फिफ्टी तक पहली क्लास में कर चुके थे, अब हम आगे चलते हैं, उसी पीपीटी को कंटिन्यू कर रखते हैं। अच्छा, पीपीटी आपको कहाँ पे मिलता है? पीपीटी आपको सारे ही किस पे मिलते हैं? GK GS by Avinash Verma, capital letter में आपको सर्च करना है टेलीग्राम चैनल पे और उस पर आपको सभी पीडीएफ मिलते हैं, ठीक है। बाकी जितना भी जीके का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हुआ आपका, या जो भी यूपी जीके के लिए इंपॉर्टेंट है वो सब नोट्स डालते रहते हैं। मान लीजिए एंड पॉइंट पे ना आप दोस्त किसी भी वीडियो को ज़्यादा मत देखें, नो आप पीडीएफ पढ़िए क्योंकि वो बहुत बेनिफिशियल होता है। मैं मानती हूँ वीडियो देखते हैं तो काफ़ी टाइम हमारा लॉस्ट हो जाता है, लेकिन वो टाइम आपको यूज़ करना है, ठीक है, उसे वेस्ट नहीं करना है। तो मैं आपको सजेशन दूंगी, अभी जो जो भी हमारे पास दिन बचे हैं, किसी का भी ये फालतू का वीडियो मत देखें कि दस दिन में कैसे करें एग्जाम को क्रैक या पाँच दिन में कैसे करें तैयारी। दोस्त इनसे कुछ नहीं होने वाला है, जो स्ट्रेटजी आपने शुरू से फॉलो की है वही अपनी रखिए, लेकिन एंड टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, जितना भी मतलब इंपॉर्टेंट पीडीएफ है वो आप रिवीजन करते रहिए। बाकी रिवीजन बहुत ज़रूरी है, कुछ भी नया पढ़ना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और आपको एग्ज़ाम में कैसे मतलब एग्ज़ाम कैसे देना है ना, उसके ऊपर भी हम बहुत जल्द एक वीडियो बनाने वाले हैं, वो सेवनटीन से पहले आपको मिल जाएगा, ठीक है। कैसे आपको एग्ज़ाम में किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, क्या आपकी एग्ज़ाम को कैसे करना है, कितना टाइम है, ओएमआर सीट को कैसे भरना है, इन सभी के बारे में आपको एग्ज़ाम से पहले ज़रूर अपडेटेड करा दिया जाएगा। तो उससे डरना नहीं है, सिर्फ अपना फोकस दिन रात एक कर दीजिए, ठीक है। टाइम मत देखिए कि आपको बारह घंटे हो गए पढ़ते पढ़ते या फिर अट्ठारह घंटे, क्योंकि अब के बाद पता नहीं वह किसी का लास्ट अटैम्प्ट भी हो सकता है, क्या पता फिर मतलब उसकी एज पूरी हो जाए, वो आगे एग्जाम ना दे पाए, ठीक है। तो दोस्त ये मौका आपको गंवाना नहीं है। बढ़ते अपने क्वेश्चन की तरफ। प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जो थे उनकी रचनाओं का सही अनुक्रम है। तो देखिए पहले तो मैं बता दूं जितनी भी रचनाएं हैं, जैसे चार ही रचनाएं हैं वो आगे पीछे कर दिया गया है, लेकिन क्योंकि हमें व्यवस्थित क्रम बताना था, यानी कि काल क्रम अनुसार सबसे पहली कौन सी थी उसके बाद उसके बाद बतानी थी, तो ये सारी रचनाएं तो हरिवंश राय बच्चन जी की हैं, लेकिन हमें काल अनुसार बताना है। तो देखिए सबसे पहले लिखी थी उन्होंने मधुशाला।
ठीक है, क्या लिखी थी? मधुशाला लिखी थी। और उसके बाद लिखी थी मधुबाला, फिर आए मधु कलश पे और निशा निमंत्रण जो थी उनकी लास्ट की वो थी। तो ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। बाकी मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण ये सभी किसकी रचना है? हरिवंश राय बच्चन जी की है रचना, ये आपको याद रखना है। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी रचना है? ये तो आ, शायद मतलब वो भजन टाइप में भी यूज किया गया है कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। तो कबीर, दाद, नानक या फिर रैदास। तो दोस्त ये किसकी रचना है? ये रैदास जी की रचना है। याद रखिएगा, एक पंक्ति तो वो आपको जरूर देगा। ठीक है, अब ये सभी भक्तिकालीन कवि हम तो ये ना दे के पंक्ति से पूछ ली, फिर पूछेगा कि आदिकाल के किसी उसका नाम बताइए। ठीक है, तो क्वेश्चन के एग्जामिनर के दिमाग से खेलना है, क्वेश्चंस वो कहाँ से बना सकता है हमें उसके तरीके से सोचना है। ठीक है, तो प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी रचना है? रैदास जी की रचना है। निम्नलिखित में से कौन सा रासो आल्हाखंड के नाम से प्रसिद्ध है? वो आपको बताना है। पृथ्वीराज रासो है, परमाल रासो, खुमान रासो या फिर बिसलदेव रासो। तो देखिए परमाल रासो कौन सा है? परमाल रासो जो है वो आल्हाखंड के नाम से भी प्रसिद्ध है, ये बात आपको याद रखनी है। स्टार कर दीजिएगा इस क्वेश्चन को। ठीक है, रचनाएं व त्रिका सब पढ़ते रहते हैं, लेकिन क्वेश्चंस ऐसे भी एग्जाम में पूछ सकता है। मैंने कहा था ना, आपसे वादा किया था कि हिंदी साहित्य से कोई भी प्रश्न मैं आपको छूटने नहीं दूंगी। क्यों? क्योंकि हम हिंदी साहित्य के ऐसे तमाम क्वेश्चंस कर चुके होंगे जो एग्जाम में पूछ भी सकता है या पूछे होंगे या पूछने की भी संभावना है, वो सभी क्वेश्चंस आपको इस क्लास में मिलेंगे। ठीक है, सूरसागर किस भाषा की रचना है? सूरसागर किसकी रचना है? पहले तो मुझे आप ये बता दीजिए कि सूरसागर रचना किसकी है। तो सूरसागर किसकी रचना है? सूरदास जी की रचना है। ठीक है, और सूरदास ने किसकी भक्ति की है? सूरदास ने किसकी भक्ति की है? कृष्ण जी की भक्ति की है। और कृष्ण जी कहाँ पे रहते थे? मथुरा में रहते थे। तो मथुरा की भाषा कैसी है? मथुरा की भाषा तो भैया जी व्रज है। ऐसे चीजों को रिलेट करिए, पढ़िए ना दोस्त, ना तो आपको फिर रिवीजन करने की जरूरत पड़ती है, ना आपको वो रट्टा मारने की जरूरत पड़ती है, और ना आपके दिमाग से कभी चीजें स्लिप होंगी। ठीक है, तो हमने क्या कहा था? सूरदास की रचना है सूरसागर। ठीक है, उनकी और अन्य रचना भी नहीं, साहित्य लहगी, सूरसावली, ये सभी सूरदास की रचना है। तो हमने सूरसागर को रिलेट किया सूरदास से। ठीक है, सूरदास ने किसकी भक्ति की है? किसकी भक्ति की है? कृष्ण जी की। और कृष्ण जी कहाँ रहते थे? मथुरा में। मथुरा में क्या बोलते हैं? ब्रिज वो बोलते हैं भाषा। ठीक है, ऐसे आपका देखिए यूपी जीके का भी एक क्वेश्चन तैयार हो गया है। मान लीजिए पूछ ले कि ब्रज भाषा किस क्षेत्र में बोली जाती है और ऑप्शन में आपको मथुरा दिया हो तो मथुरा उसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, ऐसे चीजों को रिलेट करके पढ़िए।
पढ़ने में भी मजा आएगा और आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। तो कठिन काव्य, कठिन काव्य का प्रेत, कठिन काव्य का प्रेत कहलाता है, कौन कहलाता है? केशव जी, पदाकार या फिर बिहारी या फिर देखिए अज्ञ। तो देखिए कठिन काव्य का जो प्रेत है वो कहते हैं केशव जी को। और दोस्त मैं बता दूं, कभी भी आपसे अलंकार के सम्राट के बारे में पूछ लेना, वो केशव जी थे। अलंकार का सम्राट बादशाह किसको बोलते हैं? केशव जी को बोलते हैं, ठीक है। ये बात भी आपको याद रखनी है। ऐसा क्यों बोलते हैं? सीधी सी बात है, क्योंकि उन्होंने अपनी पंक्तियों कविताओं में इनका अलंकारों को ज्यादा वर्णन किया होगा, इसलिए उनको अलंकार का सम्राट बोल दिया है, ठीक है। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नतियों का उन्नति को मूल, इस काव्य की पंक्ति है। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल। तो देखिए ये सभी ने सुनी हुई है और ये किसकी रचनाओं में है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, ये भी किसकी रचनाओं में से है? उसी में लिखा गया है कि जो भाषा की उन्नति हुई है ना वो हिंदी से ही हुई है। ये किसने कही है बात? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा कही गई है, ठीक है। <coughs> आदिकाल को बीजवपन काल, ठीक है, बीजवपन काल नाम किसने दिया था? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने, या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, मिश्र बंधु जी ने, या फिर डॉक्टर नगेंद्र जी ने। तो आदिकाल को बीजवपन काल की जो नाम दिया था वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने दिया था, ठीक है। भक्ति काल को स्वर्ण युग सर्वप्रथम किसने कहा था? तो देखिए हमने बताया था भक्ति काल को स्वर्ण युग या स्वर्ण काल कहे तो आपको याद रख, नाम याद रखना है किसका? ग्रियर्सन का। तो देखिए ये एक फ्रांसीसी ही थे और ये कौन थे? ये वो व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। हिंदी साहित्य का सबसे पहले इतिहास लिखा था गायसादा तोसी ने, और किसमें लिखा था? फ्रेंच में लिखा था, यानी कि फ्रांसीसी थे, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का व्यवस्थित सार लिखा था। व्यवस्थित व्यवस्थित जो लिखा था हिंदी साहित्य वो रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा था। तो ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। कबीरदास को वाणी का डिक्टेटर सॉरी डिक्टेटर जो था की संज्ञा किस साहित्यकार ने दी थी? देखिए ऐसा क्वेश्चन तो आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा दोस्त, मैं बोल रही हूँ ना, बार बार आपसे बोल रही हूँ कि जो क्वेश्चंस लेके आए हैं वो सारे ही इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन होने वाले हैं। हिंदी साहित्य से आप कोई प्रश्न नहीं छोड़ेंगे, यानी कि 18 नंबर जो भी हिंदी साहित्य के आएंगे, 16-18 नंबर आपके बिल्कुल पक्के हैं, ठीक है। तो देखिए कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा था? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा था। किसने कहा था? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अंगवधु किसकी रचना है? तो देखिए आपको ऐसी ये रचना है वो याद रखने की ये किसकी रचना है, तो रज्जब रज्जब की जी है, कबीर जी की है, सुंदरदास जी की है, ठीक है। तो ये है दादू दयाल जी की रचना। किसकी है? अंगवधु दादू दयाल जी की रचना है। और सुंदरदास, तो सुंदरदास भक्तिकालीन के सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति थे। कौन थे? और इन्हें महाकाव्य महाकवि राय की उपाधि भी मिली है। किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा, ठीक है। यानी कि शाहजहां के दरबारी कवि रहे होंगे, इसीलिए शाहजहां ने क्या किया, इन्हें महाकवि राय की उपाधि दे दी। सबसे ज्यादा भक्तिकालीन में जो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे व्यक्ति थे वो सुंदरदास जी ही थे। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड प्रकाशित हुआ था। तो देखिए पहले तो मैं थोड़ा सा इसके इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़िए। देखिए हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड, ठीक है। तो यानी कि हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन था, लेकिन हिंदी की बात हो रही है ना कि भारत की। भारत का जो पहला समाचार पत्र था वो था बंगाल गजट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, इसीलिए मैंने कहा कि क्वेश्चन को पहले पढ़ लीजिए। मान लीजिए अगर वो भारत में हिंदी का, भारत में पूछ लेता ना कि भारत का पहला समाचार पत्र, तब उदंत मार्तंड नहीं होता। इसने हिंदी में पूछा है इसीलिए उदंत मार्तंड है। तो उसका प्रकाश वर्ष जो था वो था 1826 ईस्वी, यानी कि हिंदी आ, हिंदी का जो पहला समाचार पत्र था वो उदंत मार्तंड था, ठीक है। और उसे प्रकाशित किया गया था अठारह सौ छब्बीस में। और किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? तो जयदेव केशव। कौन थे? जयदेव केशव के द्वारा प्रकाशित किया गया था। और भारत का पहला कब था? भारत का जो पहला समाचार पत्र था वो आया था 1779 में। ये डेट भी आपको याद रखनी थी। और बंगाल बजट बोला जाता था उसको, ठीक है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। भारतेंदु युग में निकलने वाली पत्रिका युग में है। भारतेंदु युग में एक तो आपको सभी ने जानता है, मर्यादा सुना होगा, ठीक है। और सरस्वती जो थी, सरस्वती जो थी वो द्विवेदी युग की थी। तो भारतेंदु युग की पूछा है, कवि वचन सुधा हिंदी प्रदीप, कौन सी थी? कवि वचन सुधा हिंदी प्रदीप जो थी भारतेंदु युग की निकलने वाली पत्रिका थी, ठीक है। बारह बरस लो कुकर जीवे, अरे तेरे लो ये सियार, यह पंक्तियां किसकी है? बारह बरस लो कुकर जीवे, अरे तेरे लो जीवे सियार। तो ये पंक्ति आपको बतानी है कि किसकी है। तो विद्यापति जी नहीं है, चंद्रबरदाई भी नहीं है, ना ही नरपति नल है, यह है जगनीक की पंक्तियां है। किसकी है? जग जगनीक की है पंक्तियां, यानी कि 63 का ऑप्शन ही बिल्कुल सही उत्तर होगा। वीरों का कैसा हो वसंत कविता किसने लिखी है? सुभद्रा कुमारी चौहान, सुमित्रा कुमारी चौहान, देखिए ये दोनों एक ही है, ठीक है। तो मतलब नाम में यहाँ पे मिस्टेक है, सुभद्रा कुमारी चौहान ही लिखा गया है, रामधारी सिंह दिनकर या माखनलाल चतुर्वेदी। तो मैं बता दूं वीरों का कैसा हो वसंत, जिसमें पंक्ति में आपको वीरों की भावना मिले ना, तो <coughs> तो वीर काल के जितने भी कवि थे उनका नाम आपको याद रखना है, जिसमें से एक प्रसिद्ध कवि रही है सुभद्रा सुभद्रा कुमारी चौहान। इन्हीं इन्होंने क्या लिखा था? झांसी की रानी का जो पंक्ति आपको देखने को मिलती है वो इन्हीं के द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा।
लेखक और उन उसकी कृति रचना का कौन सा जोड़ा जो है वो गलत है, जोड़ा गलत है, ये आपको बताना है। तो रसज्ञ, देखिए ये सारी रचनाएं जरूरी हैं, आप सभी को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। रसज्ञ रंजन आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की है, बिल्कुल सही उत्तर है, क्योंकि रसज्ञ रंजन जो है वो आचार्य महावीर प्रसाद जी की रचना है। स्कंद गुप्त, एक बार देखिए जयशंकर प्रसाद जी की आपने सभी रचनाएं पढ़ी हुई होंगी, तो उसमें ये नाम आपने अवश्य पढ़ा होगा कि स्कंद गुप्त जो है वो किसकी रचना है, जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। तो हमसे क्या पूछा गया था, हमसे गलत पूछा गया था, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो बिल्कुल सही उत्तर होगा। डी सॉरी बी जो है वो गलत है, स्कंद गुप्त जो है वो जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, ठीक है। अशोक के फूल बिल्कुल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर जी की है रचना है, ठीक है। तो बी गलत था, स्कंद गुप्त जो है वो जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, ठीक है। वीरहीनी भावरी सी भई, ऊंची चढ़ी भा अपने भवन से तैरत हाय दाई, ले अचरा मुख आंसुवन ओछत उधरे गात सही। किसकी पंक्तियां हैं ये आपको बताने थे। देखिए वीरहनी बावरी यानी कि वियोग में वो बावली हो चुकी है, तो वो कौन हुई थी, मीराबाई हुई थी। किसके वियोग में हुई थी, श्री कृष्ण। श्री कृष्ण को वो अपने पति मान चुकी थी, लेकिन वही वो हाँ श्री कृष्ण से इन्हें इतना प्रेम था ना मीराबाई जी को कि वो उनके प्रेम में वियोगी मतलब अपनी दुख दशा में इस पंक्तियों द्वारा वर्णन कर रही हैं, ठीक है। तो मीराबाई बिल्कुल सही उत्तर होगा। हिंदी का पहला पत्र है, समाचार पत्र, सॉरी ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया। तो हिंदी का पहला समाचार पत्र आपको बताना है कौन सा है। मान लीजिए अगर अब यही हिंदी ना पूछ के, हिंदी ना पूछ के भारत पूछ लेता तब आंसर चेंज हो जाता, ठीक है। तो हिंदी का पूछा है तो हिंदी का तो हम सभी जानते हैं क्या है, उदंत मार्तंड जो है वो हिंदी का पहला क्या है, समाचार पत्र है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भक्तमाल के रचनाकार आपको बताना है, नाभादास, सुंदरदास, केशवदास या फिर विष्णुदास। तो भक्तमाल के रचनाकार कौन थे, नाभादास। ऑप्शन ए जो होगा वो बिल्कुल सही उत्तर होगा। सूफी संतों की शैली कैसी थी, जो सूफी संत रहे हैं उनकी शैली आपसे पूछी गई है कि उनकी शैली कैसी थी। तो मर्शिया थी, मसनवी थी, गजल थी या फिर तुजरमा थी। देखिए मसनवी थी जो सूफी संतों की शैली थी। सूफी संतों की शैली कैसी थी, मसनवी थी। गोस्वामी तुलसीदास का निधन वाराणसी के निकट किस घाट पर हुआ था वो आपको बताना है। देखिए एक बात क्लियर हो गई कि तुलसीदास का जन्म आपसे पूछ ले, यूपी जीके में पूछ सकता है तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था, यूपी के किस उसमें हुआ था जिले में, तो वाराणसी आपको याद रखना है, ठीक है। अब घाट अगर पूछ ले तो घाट में आपको याद रखना है अस्सी घाट, ठीक है। तुलसीदास का जो निधन हुआ था वाराणसी में अस्सी घाट में हुआ था और ये अस्सी घाट आज भी वाराणसी में है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं। सौ हजार एक सुजान के रचनाकार आपको नाम बताना है। सौ हजार एक सुजान तो बालकृष्ण भट्ट की यह रचना है। किसकी रचना है? ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही होगा, सौ हजार एक सुजान बालकृष्ण भट्ट।
आनंद कादम्बरी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो आनंद कादम्बरी जो पत्रिका है वो एक प्रसिद्ध पत्रिका है, ठीक है। तो मिर्जापुर, इलाहाबाद या फिर लखनऊ, बनारस। तो मिर्जापुर, मिर्जापुर में जो है वो इसका प्रकाशन होता है, ठीक है, प्रकाशन हुआ था। राष्ट्रवादी कवि रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी के लिए, उर्वशी को मतलब रामधारी सिंह दिनकर जी की कौन सी रचना थी? उर्वशी थी। उस पर उन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अब आपसे वर्ष पूछ लिया है कि वह वर्ष कौन सा था जिसपे रामधारी सिंह दिनकर जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष मिला था। रचना तो थी उर्वशी, यानी कि उर्वशी किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है। अच्छा, उसे ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिल चुका है, ठीक है, ये बात भी क्लियर है, लेकिन मिला किस वर्ष है वो आपको बताना है। तो वो वर्ष था 1972, 1972। 1972 वह वर्ष था जिस वर्ष रामधारी सिंह दिनकर जी को उर्वशी पर ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आदिकाल की रचना है, आदिकाल की कौन सी रचना है? दीपशिखा। दीपशिखा किसकी रचना है? राम सॉरी महादेवी वर्मा जी की रचना है। छत्रसाल दशक, खुमान रासो या फिर अखरावट। तो खुमान रासो जो थी वो किसकी रचना थी? आदिकाल की रचना थी। ऐसी आदिकाल के कवि पूछ लेगा क्या कौन से कवि हैं जो आदिकाल के हैं, मतलब हर चीज से क्वेश्चन वो कहीं ना कहीं अलग अलग स्टेट में आपसे पूछ लेगा, ठीक है। काहेरी नलिनी तू कुम्हाली तेरे ही नाली सरोवर पानी। तो ये पंक्तियों के रचनाकार कौन है ये आपको बताने हैं। तो देखिए पहले तो मैं बता दूं इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं वो कबीर जी हैं। अब इस पंक्ति में रच कबीर दास जी ने क्या वर्णन किया है? इस पंक्ति में कबीर दास जी ने कहा है कि जो कमल है उसके पास भरपूर मात्रा में कीचड़ है, पानी है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी वह उस चीज से संतुष्ट नहीं है, उस चीज से संतुष्ट नहीं है जो उसके पास है। उसे और अभिलाषा लगी रहती है कि मुझे और पानी मिले और और मतलब कीचड़ वगैरह, क्योंकि कमल जो है वो कीचड़ में ही खिलता है, इसलिए वही संगति बिल्कुल आज के मनुष्य की हो गई है। जो उसके पास है वो उससे संतुष्ट बिल्कुल नहीं है, ठीक है। या तो दो ही चीजों से इंसान सबसे ज्यादा परेशान है, दूसरे के सुख से, दूसरे को सुखी देख के वो सबसे ज्यादा परेशान है। मतलब एक ही मानती हूँ दूसरे को सुख देख के ना इंसान आज की डेट में सबसे ज्यादा परेशान है। जो उसके पास है ना उससे वो सबसे ज्यादा दुखी है और ना ही उसे उसकी कदर है। तो यही है, यही इस पंक्ति में कहा गया है कि जो कमल है उसके पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी वो और इच्छाओं की अभिलाषा करता है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी है, जो उसके पास है वो उसकी चिंता ना करके जो नहीं है उसके पीछे दौड़ता है और जो है उसका आनंद भी वो खो देता है। तो इसलिए दोस्त जो आपके पास है उसकी संतुष्टि कीजिए, चीजों को पाने की इच्छा कीजिए, लेकिन अच्छी चीजें हो तो भगवान भी बोलते हैं ना कि भगवान उसी को देता है जिसकी नीयत साफ हो, दिल अच्छा हो। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि फिर आपको चीजों के पीछे दौड़ना नहीं पड़ेगा। आप मेहनत कीजिए, लगे रहिए, सब हो जाएगा।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है, तो सभी जानते हैं। चिंतामणि जो है आ, रामचंद्र आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध है, ठीक है। किस विधा से है? निबंध विधा से, ये आपको याद रखना है। आचरण की सभ्यता का निबंधकार, यानी कि आचरण की जो सभ्यता है वो किस विधा से है? निबंधकार से, और सरदार पूर्ण सिंह द्वारा ये लिखित है, आचरण की सभ्यता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ठिठुरता हुआ गणतंत्र, इस व्यंग संग्रह के व्यंगकार कौन है ये आपको देखिए बताना है, ठीक है। तो ठिठुरता हुआ गणतंत्र ये आपका इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है दोस्त, ठीक है। ठिठुरता हुआ गणतंत्र के जो लेखक हैं वो हरिशंकर हरिशंकर परसाई है, और इसकी अगर विधा आपसे पूछ ले तो व्यंग विधा है, ठीक है। लिखने का तरीका, लिखने व्यंग किसको बोलते हैं? लिखने का तरीका, लिखने का तरीका जो होता है उसी के ठिठुरता हुआ गणतंत्र किसकी रचना है? हरिशंकर परसाई जी की है रचना है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन ज्ञानाश्री शाखा के कवि हैं? ज्ञानाश्री शाखा के कवि आपको बताना है कि कौन है। तो देखिए मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था कभी भी आपसे संत जिस दोस्त ने पहली क्लास नहीं किया ना, पहले तो वो उस क्लास को करके आए, क्योंकि उसके कोई क्वेश्चन जो उसमें कॉन्सेप्टली था वो उसमें बता दिया जा चुका है, अब क्वेश्चन इसमें ले आई हूँ, ठीक है। यही होती है प्रैक्टिस कि हमने पहले में कॉन्सेप्ट बताया, दूसरे में हम क्वेश्चन लेके आ गए, आपका रिवीजन हो गया, आपको एक रिवीजन पता चल गया, पिछला आपको रिवाइज हो गया, नया क्वेश्चन आपको मिल गया कि एग्जामिनर क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, ठीक है। तो ज्ञानाश्री शाखा की कभी मैंने आपको बताया था, कभी भी आपसे निर्गुण भाषा, निर्गुण शाखा पूछ ले या फिर संत शाखा पूछ ले या फिर ज्ञानाश्री मर्गी शाखा पूछ ले तो कौन आएंगे? कबीर दास जी ही आएंगे। मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल के किस युग से है? ठीक है, तो मैथिली शरण गुप्त सभी जानते हैं, द्विवेदी युग से वो संबंधित है, ठीक है। मैथिली शरण गुप्त द्विवेदी युग से संबंधित है। मुगल बादशाह शाहजहां, तो जी अब मुगल काल हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, अब हम हिस्ट्री पे आ चुके हैं, ठीक है। तो मुगल शाह मुगल बादशाह जो शाहजहां थे ने किस कवि को क्या है, किस कवि को महाकवि राय की उपपदवी दी थी? तो कादी थे, सेनापति थे, सुंदर थे या फिर बनारसी दास थे। अच्छा, महाकवि राय से क्या अभिप्राय है? महाकवि राय से अभिप्राय है कि सबसे पढ़ा लिखा हुआ, ठीक है, और वो कौन थे? वो थे सुंदर दास जी। पहली क्वेश्चन में, पहले मतलब जो हमारी क्लास हो चुकी थी उसमें मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया था, करवाया नहीं था, क्वेश्चन अब लेके आई हूँ, ठीक है। तो सुंदर दास जी जो थे वो भक्तिकालीन कवि थे, ठीक है, और भक्तिकालीन कवि में जो सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति थे वो कौन थे? सुंदर दास जी ही थे। और इन्हें इसीलिए शाहजहां ने, क्योंकि ये शाहजहां के क्या थे, दरबारी दरबारी कवि थे, इसलिए शाहजहां ने इनको महाकवि राय की उपाधि दे दी, ठीक है। सुंदर दास जी का नाम आपको याद रखना है। आहो, अब देखिए निबंध संग्रह, यानी कि ये सभी क्या है, निबंध है और उनके लेखक हैं, उनके लेखक आपको दिए गए हैं। के साथ सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए ये सभी निबंध संग्रह है। एक क्वेश्चन आपका ये तैयार हो गया कि इनमें से मान लीजिए अगर कभी आपको दे दे कि इनमें से कौन सा निबंध संग्रह है तो आप पहचान सकते हो, ठीक है। और उनके लेखक भी आपको साथ के साथ दे दिए हैं, ठीक है।
तो मैंने सिल पहुंचाई, मैंने सिल पहुंचाई यानी कि वह किसकी रचना है? विधा निवास मिश्र जी की रचना है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद है सुनो भाई साधो, सुनो भाई साधो किसकी रचना है? ये है हरिशंकर परसाई जी की रचना, ठीक है। और हरिशंकर परसाई जी की रचना हो गई। शीखों के सेतु, शीखों के सेतु किसकी रचना है? शिव प्रसाद सिंह जी की रचना है। और अब एक अंतिम बचता है क्या कि रस आखा आखेटक कुबेरनाथ राय जी की रचना है। यानी कि पहले का फोर्थ देख लीजिए, पहले का फोर्थ इसमें भी इसमें भी है, ठीक है। तो दूसरा भी देखना पड़ेगा, सुनो रे भाई दूसरे का ए, यानी कि बी ऑप्शन जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। फोर वन टू थ्री बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। नोट कर लेना ये वही क्वेश्चन दोस्त इंपॉर्टेंट है। तुलसीदास की कौन सी काव्य रचना जो है वो ब्रज भाषा में है? कौन सी भाषा में है? ब्रज भाषा में है, ठीक है। ये अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्यों है वो बताएंगे। देखिए कृष्ण गीतावली है, दोहावली है, विनय पत्रिका है या फिर कवितावली है, सॉरी। तो ये सभी रचनाएं किसकी हैं? तुलसीदास जी की हैं, ठीक है, क्लियर है। लेकिन उसने क्या पूछा है कि काव्य ब्रज भाषा में जो लिखी गई है, तो विनय पत्रिका और कवितावली ये दोनों ही रचना तुलसीदास जी की है और ब्रज भाषा में लिखी गई है, यानी कि ऑप्शन सी और डी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे कि मतलब एग्जाम में एग्जाम में कैसे देंगे। दोस्तों वहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा ई, ठीक है, और उसमें लिखा होगा सी या डी, या फिर इन दोनों में से वो एक ही रचना देगा आपको। ये तो मैंने दोनों इसलिए एक साथ रख ली, फिर नया क्वेश्चन बनता, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा होता, तो मैंने इसी में दोनों को ज्वाइंट कर लिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त कृत नहीं है? कृति है, सॉरी है, मैथिली शरण गुप्त की कृति नहीं है। तो साकेत बिल्कुल मैथिली शरण गुप्त जी की ही रचना है, ठीक है। यशोधरा भी उन्हीं की रचना है और जयद्रथवध भी उनका एक बहुत ही प्रसिद्ध वो है, ठीक है। लेकिन नील देवी, नील देवी उनकी रचना नहीं है। तो नील देवी किसकी रचना है? क्या कोई जानता है? क्या मुझे बता सकते हैं कि नील देवी किसकी रचना है? तो नील देवी जो रचना है वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की है। किसकी रचना है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की। बाकी ये तीनों किसकी है? मैथिली शरण गुप्त जी। हवा में हस्ताक्षर किस साहित्यकार की रचना है? हवा में हस्ताक्षर डॉक्टर रंग सॉरी रघुवंश है, डॉक्टर कैलाश वाजपेयी है, निर्मल वर्मा है, मृदुला गर्ग है। देखिए हवा में हस्ताक्षर आपको ऐसे याद रखना है कि डॉक्टर कैलाश वाजपेयी जी की है रचना है, ठीक है। जो प्रसिद्ध रचना है ना वही ली है, और वो आपको देखो सीधी है तो याद करना पड़ेगा ना दोस्त, लेकिन जितनी भी प्रसिद्ध रचना है वो हमने कोशिश की है कि वो सभी ले ली हो। आगे बढ़ते हैं। जयशंकर प्रसाद की कौन सी काव्य अतुकांत शैली, अतुकांत शैली में लिखी गई है? अतुकांत शैली भी होती है। देखिए अब आपको बताना है कि जयशंकर प्रसाद जी की वह कौन सी रचना है जो इसमें अतुकांत शैली में लिखी गई है। तो प्रेम पथिक क्या है? प्रेम पथिक जो है वो जयशंकर प्रसाद जी की वह रचना है जो किसमें लिखी गई है? अतुकांत शैली में लिखी गई है, ठीक है।
फिर से आ गया आपके सामने क्वेश्चन, रचनाकारों, ठीक है, रचनाकारों और उनकी रचना, उनकी रचना के साथ सही सुमेलित का उत्तर दीजिए, ठीक है। तो बताइए कि कौन सा है जो बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है, बता दीजिए सभी दोस्त। तो देखिए नागमती वियोग वर्णन जो है वो मलिक मोहम्मद जायसी ने किया है। नागमती वियोग वर्णन जो है वो मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा किया गया है, ठीक है। और जो ब्रह्माक्ष ब्रह्मा राक्षस है वो मुक्तिबोध है। झूठा सच यशपाल जी की रचना है और असाध्यवाणी जो है वो अज्ञ जी की रचना है। यानी कि पहले का पहले का तीन, तो तीन सभी में, तो दूसरा देख लेते हैं ब्रह्म राक्षस मुक्तिबोध, यानी कि दूसरे का फोर्थ, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो ये सारी रचनाएं आपको दोस्त नोट कर लेनी है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, बहुत सारी रचना दे देगा। मान लीजिए अब ये क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा है, मैं मानती हूँ आपको सारी रचनाएं नहीं पता होंगी, ऐसे आपको अगर क्वेश्चन देता है तो देखिए झूठा सच तो सभी ने सुनी होगी। झूठा सच किसकी रचना है? यशपाल जी की रचना है, ठीक है। यानी कि सी का क्या बैठ रहा था हमारा, सी का दो बैठ रहा था, सी का दो बैठ रहा था, यानी कि दो ऑप्शन में दिए हुए थे। तो बी और सी तो बी और डी तो वैसे ही कट गए, बी और डी कट गए, तो अब आपको ऑप्शन सी और डी के साथ खेलना है। तो देखिए नागमती वियोग वंश जो था वो वो कौन था? मलिक मोहम्मद जायसी, बिल्कुल उन्हीं का होगा, क्योंकि ऐसी खड़ी बोली में कौन लिख सकता है? मलिक मोहम्मद जायसी लिख सकते हैं। तो थोड़ा माइंड सेटअप, अगर आपको तुक्के के साथ भी खेलना है तो वो बताया जाएगा आपको कि तुक्के के साथ खेलना है। अब वेट कीजिए हमारी सोलह तारीख को, सोलह तारीख को इसमें आपको बताएंगे कि अगर आप एग्जाम में तुक्का लगाते हैं तो वो आपको कैसे लगाना है। क्योंकि देखिए दोस्त, ये बात बिल्कुल सत्य सौ परसेंट प्रमाणित है कि कोई भी एग्जाम है, चाहे आपके यूपीएससी लेवल तक का रहा, किसी को भी हंड्रेड परसेंट नहीं पता होता। सब एग्जाम में को एग्जाम का सभी को सिर्फ सिक्सटी से सेवेंटी या फिर लास्ट मान लीजिए एट्टी तक ही पता होता है। लेकिन वही है कि सिलेक्शन लेना है तो कंपटीशन ज़्यादा है, कंपटीशन ज़्यादा है तो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना होगा, और वो स्मार्ट वर्क में एक आता है तुक्का लगाना, ठीक है। तो जितने भी टॉपर रहे हैं, आपने यूपीएससी के इंटरव्यू में सुना होगा कि हर हर क्वेश्चन उनको नहीं आता है, लेकिन उन्होंने तुक्का लगाया। लेकिन तुक्का लगाना भी एक आर्ट है, एक कला है जो सीखना ज़रूरी है, ठीक है। तो उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। आप सोलह तारीख को बने रहिए Exam India परिवार के साथ। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर था। आचार्य शुल्क के अनुसार, ठीक है, छायावाद के प्रथम व प्रतिनिधि कवि कौन थे? ठीक है, तो आचार्य रामचंद्र सॉरी आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात की जा रही है कि उनके अनुसार कौन थे, बाकी थे कोई और छायावाद के, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात करें कि उनके अनुसार कौन थे, तो उनके अनुसार जो थे वो सुमित्रा नंदन पंत जी थे, ठीक है, छायावाद के प्रथम और प्रतिनिधि कवि। छायावाद को प्रतिबिंबित किसने कहा था? किसने कहा था? रामविलास शर्मा जी ने कहा था छायावाद को प्रतिबिंबित, ठीक है।
साधारणीकरण और व्यक्तित्व वैचित्र्य वैचित्र्यवाद निबंध के लेखक आपको बताना है कि कौन है। देखिए ऐसे उटपटे अजीब से नाम किसके हो सकते हैं? डॉक्टर नगेंद्र जी के हो सकते हैं, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो बिल्कुल सही उत्तर होगा। किस विधा से है? निबंध विधा से था, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य में किस विधा विधा है ये, विधा प्रवेश हुआ था, मतलब किस विधा में उन्होंने सबसे पहले प्रवेश किया था? तो आलोचना, कहानी, उपन्यासकार या फिर कविता, इनमें से तो कोई था नहीं था, क्योंकि उन्होंने जो शुरुआत की थी वो आलोचना से की थी, उसके बाद की थी निबंध पे उन्होंने काम किया था। निबंध अगर आलोचना की जगह निबंध देता तो वो भी बिल्कुल सही उत्तर था, ठीक है। हिंदी साहित्य में राम काव्य के मुख्य प्रेरणा स्रोत हैं। राम काव्य के मुख्य प्रेरणा स्रोत जो थे वो कौन थे? स्वामी रामानंद जी थे। कौन थे? स्वामी रामानंद जी। आधे अधूरे नाटक के रचनाकार मोहन राकेश, मन्नू भंडारी, निर्मल वर्मा या फिर अमृतलाल नागर थे। तो आधे अधूरे मोहन राकेश जी की प्रसिद्ध रचना, आधे अधूरे वैसे भी प्रसिद्ध उपन्यास है, ठीक है, सॉरी नाटक है ये, आधे अधूरे नाटक विधा से, ये भी आपको याद रखना है किसका है, मोहन राकेश जी का यह नाटक है। मधुलिका जयशंकर प्रसाद की किस कहानी का पात्र है? मधुलिका, ठीक है। तो ये जो जयशंकर प्रसाद की पुरस्कार से संबंधित है, इसमें जो नायिका थी, नायिका तो थी कौन थी? मधुलिका थी। और जो नायक थे, नायक कौन थे? नायक थे अरुण, नायक थे अरुण। तो उन्हीं के बारे में इसमें वर्णन किया गया है, ठीक है। तो पुरस्कार थी जयशंकर प्रसाद जी की वह रचना जिसमें मधुलिका के बारे में उनका वर्णन किया गया। मधुलिका जो थी वो नायिका थी और नायक जो थे वो अरुण जी थे। सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार, ठीक है, तो इसे दे फेंक। तजहर मोह स्मृति के पारस पंक्तियों के किस रचयिता है? यानी कि पंक्तियां है कि सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार, ठीक है, यदि विज्ञान जो है तलवार है तो इसे फेंक दे, फेंक दे। तजहर मोह स्मृति के पश्चात पंक्तियों के रचयिता आपको बताना। तो अज्ञा थे, निराला थे, दिनकर थे या नागार्जुन थे? तो किसकी पंक्तियां हैं? ये है रामधारी सिंह दिनकर जी की पंक्तियां, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अंधा कुआं नाटक के लेखक, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, अंधा युग नहीं लिखा है, ठीक है, अंधा कुआं लिखा है, क्योंकि बहुत से दोस्त गलती कर देंगे। तो अंधा कुआं के नाटककार आपको बताना है विष्णु प्रभाकर जी हैं, लक्ष्मी नारायण लाल है, जगदीश चंद्र माथुर है या फिर मोहन राकेश है। तो अंधा कुआं यानी कि लक्ष्मी नारायण लाल, लक्ष्मी नारायण लाल किसकी रचना है? अंधा कुआं, ठीक है। और अंधा युग किसकी रचना है? धर्मवीर भारती जी की। प्रथम तार सप्त तार सप्तक का प्रकाशन कौन सा था वो बताना है आपको। यानी कि तार सप्तक क्या होता था, बहुत सारे जो कवि होते थे, बहुत सारे कवि एक जगह बैठकर जो भी उनकी कविता या पद संग्रह होते थे उन पर काम करते थे। तो उसका जो प्रकाशन वर्ष था वो 1943 था, ठीक है। और अज्ञ द्वारा ये किया गया था, प्रथम जो था जिसमें भाग वो हुआ था वो अज्ञ जी द्वारा किया गया था, ठीक है। आपको डेट याद रखना है।
बुंदेलो हर बोली के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मैदानी वह तो झांसी वाली रानी थी। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता आपको बताना है कि कौन है। मैंने आपसे पहली ही क्लास में कहा था, जब भी आपसे झांसी की रानी का कोई भी वर्ण पूछ ले तो आपको किसका नाम याद रखना है, सुभद्रा कुमारी चौहान जी का नाम आपको याद रखना है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर होगा। घनानंद को किस युग का कवि माना जाता है? ठीक है, तो घनानंद किस युग के कवि थे? आदिकाल के वो नहीं थे, भारतेंदु युग का तो कोई मतलब ही नहीं है, और ना ही वो भक्ति काल के कवि थे। तो वो कौन से काल के कवि थे? यानी कि वो रीति काल के कवि थे। आपके बिहारी हुए, घनानंद हुए, किससे थे? रीति काल से संबंधित थे। सूरदास ने किस भाषा में सूरसागर की रचना की है? सूरदास ने किस भाषा में सूरसागर की रचना की है? तो पहली क्लास में मैंने आपको एक चीज रिलेट करके बताई थी कि हाँ सूरसागर किसकी रचना है? सूरदास की। सूरदास ने किसकी भक्ति की है? कृष्णदास की, सॉरी कृष्ण जी की। कृष्ण जी कहाँ से थे? मथुरा से। मथुरा में क्या बोली जाती है? ब्रज। क्या है? ब्रज। ठीक है, तो आज के क्वेश्चन हमारे यहीं तक के थे। हम अपने दो क्लासों में अपने दो सॉरी सौ क्वेश्चन कर चुके हैं, यानी कि हिंदी साहित्य अब हमारा अच्छा हो जाएगा, ऐसी हम उम्मीद करते हैं, और कोई क्वेश्चन हमसे नहीं छूटने वाला। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, क्वेश्चंस आपको कैसे लगे, करने में मजा आ रहा है नहीं आ रहा है, जो कुछ भी हो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। मैं आपका कमेंट बॉक्स डेली चेक करती हूँ। आपके जो अजीब अजीब से कमेंट होते हैं ना, सही बताऊँ मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। मुझे आप लोगों से बहुत कुछ नया सीखने को मिलता है, क्योंकि आप जो मुझे मेरी गलती बताते हो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उसे सुधार लूँ, और मेरे अंदर भी काफ़ी इंप्रूवमेंट आ चुका है क्योंकि आपने मुझे मेरी गलतियाँ बताई हैं। ठीक है, जो भी आपके मन में आए कमेंट कीजिएगा, जो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कमेंट कर, करते हो। जो भी आ रहा है, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा किसी बच्चे का तो बिल्कुल उसे आंसर मिल जाएगा। बाकी जो आप आलतू फालतू के क्वेश्चन कमेंट करते रहते हैं उससे भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस अच्छा लगता है कि हाँ आप एटलीस्ट वीडियो देखते हैं, लेकिन उसे थोड़ा शेयर भी कर दिया करो, कम से कम मजे मजे में उसे शेयर भी कर दिया करो। और जो भी दोस्त पहली बार चैनल से जुड़ रहा है, वीडियो देख रहा है, वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। ठीक है, तो बने रहिए ऐसे ही Exam India परिवार के साथ। बाकी सात बजे आपकी रीजनिंग की क्लास अभी दो तीन दिन से हो नहीं रही, क्योंकि बलविंदर सर थोड़ा फैमिली प्रॉब्लम चल रहा है, उनमें फैमिली की किसी की डेथ हो गई, तो इस वजह से वो क्लास नहीं ले पा रहे हैं, उसके लिए थोड़ा सा आप सहयोग करेंगे। बाकी आठ बजे आप जानते हैं जीके जीएस के अब रामबान लेके अविनाश सर हाजिर हो जाते हैं, और टेलीग्राम पे चैनल पे जितना भी इंपॉर्टेंट जीके होता है ना, यूपी जीके हुआ आपका, या फिर साइंस वगैरह का जो भी क्वेश्चन होता है सर टेलीग्राम चैनल पे डालते रहते हैं, आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अब अगली क्लास में। सौ क्वेश्चन हम बेहतरीन कर चुके हैं, आपको बताना है कि कैसे लगे आपको क्वेश्चन, कॉन्फिडेंस आया है, आपका रिवीजन हुआ है या नहीं। ठीक है, तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखिए, पढ़ाई अच्छे से कीजिए, कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में आप छोड़ सकते हैं। ठीक है, थैंक यू, जय भारत।